हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। कल के वीडियो में मैंने वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से क्वेश्चन उठाया था और उसमें आपको केवल पंद्रह क्वेश्चन बताए गए थे और आज की डेट से आपको यहाँ पर सोलह क्वेश्चन स्टार्ट किए जा रहे हैं सोलह से, और यहाँ पर आपको तीस तक क्वेश्चन बताए जाएंगे। पंद्रह कल था और पंद्रह आज, यहाँ पर तीस क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। तो जितने भी छात्र iti 1st year के हैं सबसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो भी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह से, जिसमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि अस्सी का बीस प्रतिशत क्या है। ये आपका क्वेश्चन नंबर सोलह है। तो आप प्रतिशत निकालना जानते हैं तो आसानी से निकाल सकते हैं। क्या किया जाता है, अस्सी गुणे आपका बीस परसेंट पूछा गया तो बीस लिख देंगे और बटे में आपका सौ हो जाता है। अब एक शून्य से आपका एक शून्य यहाँ से कट जाएगा और एक शून्य से एक शून्य यहाँ पर कट जाएगा, तो आठ दूना के सोलह, तो ये आपका कितना हो जाएगा, सोलह प्रतिशत हो जाएगा। और ऑप्शन में यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी हमारा सोलह प्रतिशत नहीं दिया गया, तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन गलत दिया गया, जो कि निमी बुक में आपका गलत दिया गया। तो यहाँ पर हम सोलह यहाँ पर यहाँ लिख देंगे। यहाँ पर यदि आपको इस एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो आप अपने टीचर को ज़रूर बताइएगा, आप सही से सॉल्व करके। इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं मैच करा तो हम यहाँ पर छोड़ देंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे, जिसमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि चालीस किलो का आठ परसेंट कितना होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, चालीस लिखना है, गुणे आपको क्या कर देना है, यहाँ पर आपको आठ लिखना है। आठ परसेंट पूछ रहा है और बटे में आपको क्या कर देना है, सौ कर देना है। अब देखिए यहाँ पर जो कटने लायक है इसको आप कटा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपका दो चौके आपका आठ हो जाएगा तो ये आपका चार हो जाएगा और ये आपका जो है बीस पच्चीस सौ, ठीक है, ये आपका पाँच चला जाएगा। और जो चालीस है इसको भी आप कटाना चाहते हैं तो कटा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये चालीस है, अब यहाँ पर देखिए कितना आपका बचा, तो यहाँ पर जो आपका बचता है, यहाँ पर बात करें तो आप आठ दो तीस हो जाएगा, तो ये आपका सोलह हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, ये देखिए चार चौके सोलह हो गया, तो ये आपका सोलह हो जाएगा और बटे यहाँ पर कुछ भी नहीं बचा, क्या बचा, केवल यहाँ पर पाँच बचा, तो बटे में हम क्या लिख देंगे, पाँच, तो सोलह बटे पाँच। अब इसमें देखिए सोलह बटे पाँच आ रहा है, फिर भी हमारा कोई भी ऑप्शन नहीं मैच कर रहा है, तो इसको हम और छोटा कर देंगे। छोटा करने का मतलब ये है कि इसको हम कर देंगे जो सोलह है इसको हम क्या लिखेंगे, यदि हम सोलह में भाग देते हैं पाँच से तो कितनी बार में जाएगा, आप इसको करके देख सकते हैं, ये आपका तीन दशमलव दो आएगा, ठीक है। मैं पूरा हल नहीं करके आपको बताऊंगा, काफ़ी लंबा जाएगा, आप इसको हल कर सकते हैं। आपका पाँच तेईस पंद्रह हो जाएगा और यहाँ पर एक बचा एक यहाँ पर दशमलव बढ़ा के करेंगे तो आपका ये तीन दशमलव दो आ जाएगा। इसमें जो आपका सही आएगा क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम बी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सत्रह में करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे, जिसमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बावन प्रतिशत को भिन्न में बदलिए। इसमें आपको भिन्न में बदलने के लिए कहा जा रहा है कि जो बावन प्रतिशत दिया गया है इसको आपको भिन्न में बदलना। तो भिन्न में कैसे बदलना है, सबसे पहले यहाँ पर लिख दीजिए बावन, ठीक है। अब इसमें आपको क्या कर देना, प्रतिशत के जब भी कहे तो आप इसमें सौ से भाग दे दीजिए। अब ये जो बावन है आपका छब्बीस ये हो जाएगा, ठीक है। और ये जो आपका सौ है तो इसको हम पचास कर देंगे, इस तरह आपका आधा आधा कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए ये आपका पचास हो जाता है, मैं पच्चीस लिख रहा था तो ये आपका पचास हो गया। अब देखिए ये भी आपका कटने लायक है तो कट जाएगा बिल्कुल। ये आपका तेरह दूना छब्बीस हो जाएगा तो यहाँ पर तेरह हो जाएगा, और पच्चीस दूना पचास तो ये आपका पच्चीस हो जाएगा। तो ये आपका तेरह बटे कितना हो जा रहा है, तो तेरह बटे आपका पच्चीस हो जा रहा है। और तेरह बटे जो पच्चीस दिया गया यहाँ पर ऑप्शन में हमारा सी दिया गया है, तो हम क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे। कोई कंफ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में पूछा जा रहा है कि जीरो दशमलव चार पाँच छः दशमलव और भिन्न को प्रतिशत में बदलिए। ये जो भिन्न है इसको आपको प्रतिशत में बदलना है। अब देखिए आप इसको प्रतिशत में कैसे बदलेंगे, तो यहाँ पर लिख देंगे जीरो दशमलव चार पाँच छः। भिन्न में बदलने के लिए कहा रहा है तो हम क्या करेंगे, इसमें गुणे हम सौ कर देंगे। अब जब गुणे सौ करेंगे तो जब आप इसको गुणा करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पर निकल के आ जाएगा पैंतालीस दशमलव ये आपका छः आ जाएगा। गुणा करके देख लीजिएगा, यदि गलत आता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पैंतालीस दशमलव जो छः प्रतिशत आ रहा है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, तो हम क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। कोई दिक्कत हो तो आप पूछ सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। ये आपका पैंतालीस दशमलव छः आ जाएगा option number A correct answer. Next question पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बीस पे। क्वेश्चन नंबर बीस में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस छः स्क्वायर प्लस टे यहाँ पर दस का स्क्वायर दिया गया, मतलब कि इतने बराबर एक्स स्क्वायर प्लस छः स्क्वायर बराबर टेन स्क्वायर दिया गया, तो इसके लिए एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो ये जो आपका एक्स दिया गया इसका मान यहाँ पर पूछ रहा है कि एक्स का मान क्या होगा, तो इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो आपका दिया गया है तो इसमें हमें यहाँ पर एक सूत्र का इस्तेमाल करेंगे, ए सी स्क्वायर बराबर B C square plus B C A C square बराबर A B square plus B C square. मैं यहाँ पर सूत्र लिख देता हूँ, ये देखिए ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, ये आपका सूत्र हो गया। अब यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर दिया गया ए सी का स्क्वायर, तो ये आपका ए हो गया और ये आपका क्या हो गया, सी हो गया। तो ए बी और ये आपका सी हो गया। ये इसको आप ए मान लीजिए, इसको आप बी मान लीजिए और सी ले लीजिए। तो यहाँ पर ए सी का स्क्वायर मतलब कि यहाँ पर टेन का स्क्वायर कह रहा है, तो हम टेन का स्क्वायर करेंगे बराबर ए बी। ए बी यहाँ पर क्या दिया गया, या आप इसको पक्षांतर कर दीजिए। तो यहाँ पर जब आप पक्षांतर करेंगे या छोड़ दीजिए, यहाँ पर आपको ए बी को जगह पर ए बी आपको लिख देना है।
ठीक है, ए बी स्क्वायर, इसको हमको मालूम नहीं है, plus B C, B C का मान इसमें कितना दिया गया है, तो बी सी का मान यहाँ पर हमारा छः दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे छः, छः का क्या स्क्वायर। अब यहाँ पर दस का कितना हो जाएगा, दस का आपका सौ हो जाएगा, बराबर ए बी का हमारा कुछ नहीं दिया गया तो ए बी का स्क्वायर को स्क्वायर हम रहने देंगे। उसके बाद प्लस छः का कितना हो जाएगा छत्तीस। अब हम क्या करेंगे, जो ए बी यहाँ पर स्क्वायर दिया गया इसको हम बाहर निकालते हैं। तो चलिए, जब आप इसको ए बी को स्क्वायर को जब आप बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर जो आपका सौ था और प्लस आपका छत्तीस था, तो सौ प्लस छत्तीस आप सॉरी इधर जब पक्षांतर करेंगे तो ये आपको क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर मिस्टेक हो गया। जब इसको पक्षांतर करेंगे, ए बी को जब बाहर निकालेंगे तो ये आपका माइनस चला जाएगा, तो सौ माइनस छत्तीस हो जाएगा। तो ए बी स्क्वायर बराबर सौ में से आपका छत्तीस जाएगा तो चौंसठ बचेगा, तो ए बी स्क्वायर बराबर चौंसठ है, तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा, तो ए बी बराबर आपका आठ अठाई चौंसठ, तो ये आपका आठ बच जाएगा। ऑप्शन में कौन सा मैच करा है, हमारा सी ऑप्शन मैच करा है। तो हम क्वेश्चन के अनुसार option number C correct answer मारेंगे, कंफ्यूजन खत्म हो गया होगा आपका। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि दशमलव संख्या पाँच सौ पचास दशमलव तीन सात का वर्गमूल क्या है। वर्गमूल आपको ज्ञात करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक यहाँ पर आपको यहाँ पर एरो खींच लेना है, उसके बाद ऐसे कर देना है। और आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको जो भी संख्या है 550 दिया गया है, दशमलव आपका तीन सात दिया गया, ये आपका दशमलव। आप इसमें आप एक जोड़ा बना लीजिएगा। जोड़ा कहने का मतलब ये है कि ये आपका एक पेयर हो गया, ये आपका पेयर हो गया और ये आपका लास्ट में ये बचा। तो सबसे पहले हम छोटी संख्या से हल करते हैं, तो हम दो से करेंगे तो दो दूना के चार यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो दो हम दूना के किए हैं उसी दो को हम यहाँ पर लिखेंगे और ऊपर हम साइड पे लिख देते हैं। इसके बाद पूरा हम इस तरह करते हैं और ये जो आपका दो है और ये दो कितना हो गया, चार हो गया, प्लस कर देते हैं इसको आप, तो दो दो चार हो गया। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, ये आपका एक बचा और ये जो जोड़ा है इसको हम उठा के यहाँ पर रख देंगे तो एक सौ पचास हो गया। अब यहाँ पर आपका चा यहाँ पर कितनी संख्या को लेंगे उसके अनुसार इसमें आप गुणा करेंगे कि ये आपका एक सौ पचास के करीब आ जाए। तो तिरालीस त्याह हम जब करेंगे तो एक सौ उनतीस आ जाएगा, तो तिरालीस त्याह एक सौ उनतीस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप एक सौ उनतीस लिख लीजिएगा और ये आपका एक सौ उनतीस हो गया। अब एक सौ पचास में से एक सौ उनतीस घटाइए कितना आता है, तो आपका इक्कीस आ जाएगा। कितना आएगा, इक्कीस आएगा। अब यहाँ पर जो आपने यहाँ पर जो तीन किया इसको आप तीन नीचे भी लिखेंगे तो तीन तीन छः हो जाएगा और चार छियालीस हो जाएगा। और जो यहाँ पर जो तीन आपने लिखा है इसको आपको यहाँ पर लिख देना, तो तेईस हो गया। आगे हम यहाँ पर लिख देते हैं, ये देखिए आपने इतना किया था, ये आपका तिरालीस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपने 150 किया था और ये आपका माइनस कितना था, एक सौ उनतीस था, माइनस करना था, तो ये आपका कितना बचा था, तो ये आपका इक्कीस बचा था, तो ये आपका तीन हो गया। अब देखिए तीन तीन छः आपने कर दिया और चार आपका ये बचा। तो अब इसमें आपको क्या करना है, कोई ऐसी संख्या ढूंढना है जो कि इक्कीस है और ऊपर वाला जो संख्या आप उतारेंगे जो कि दशमलव में था तो आपका जो पेयर में उतरेगा तो ये आपका सैंतीस होगा, ठीक है। वो संख्या जो दिया गया था लास्ट में ये आप देख सकते हैं, इसी को मैंने उतारा। अब आपको छियालीस से कुछ ऐसी संख्या में गुणा करना है जिसका आपका करीब आए, मतलब इक्कीस सौ सैंतीस के करीब आए। तो आप छियालीस चौके करेंगे तो आपका अड़तालीस सौ छप्पन आएगा, जो कि अड़तालीस सौ जब यहाँ पर लिखेंगे छप्पन तो इक्कीस सौ इक्कीस सौ सैंतीस माइनस अठारह सौ छप्पन करेंगे तो दो सौ इक्यासी आएगा, तो ये आपका इतना ही रह जाएगा। तो ये आपका कितना बचा, ये आपका चार बार में जा रहा है, तो हम ऊपर लिखेंगे चार, तो कितना आया था उसका आप जब सॉल्व किए थे तो आपका दो आया था, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ दो तेईस आया था ऊपर और यहाँ पर नीचे हमने किया चार, तो ये आपका तेईस दशमलव चार आ जाएगा। अब इसमें देखिए तेईस दशमलव चार हमारा कौन सा मैच करा है, तो तेईस दशमलव चार छः जो हमारा मैच करा है और यहाँ पर हमारा जो सही हो जाता है क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर यहाँ पर तेईस दशमलव चार छः डी ऑप्शन मैच करा है, तो हम क्वेश्चन के अनुसार डी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे। यदि आपको कन्फ्यूजन होगा तो पूछ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर बाईस पे, जिसमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि under root eight plus under root eight यहाँ पर दिया गया और यहाँ पर टू अंडर रूट टू दिया गया, का मान क्या क्या होगा। ये आपका करनी वाला सवाल है, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इसको आपको कैसे सॉल्व करना है इसका भी मैं आपको आसान तरीका बताऊंगा, जो आप आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। बिल्कुल आसान तरीका आपको बताने जा रहा हूँ, आप बस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और पूरा यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन आपका दिया गया उसी तरह आपको सॉल्व करके बताया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आ, दिया गया अंडर रूट आठ प्लस यहाँ पर आपको अंडर रूट अट्ठारह under root two under root two दिया गया, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस में पूछा जा रहा है कि यदि ए सी बराबर दस सेमी और बी सी बराबर छः सेमी तो ए बी भुजा का मान क्या है। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए उसी पे हम लगाएंगे, जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन पे आपको बताया था उसी पे हम रखेंगे जो इसका सूत्र आपको बताया था ए सी स्क्वायर बराबर ए बी square plus B C square, ठीक है, उसी पे आपका ये लगेगा। तो यहाँ पर जो दिया गया इसका मान ए सी ए बी का आपको मान नहीं मालूम है, जो ये जो आपकी संख्या ए बी इसका आपको मान नहीं मालूम है, और ए सी जो यहाँ पर दिया गया इसका मान यहाँ पर दिया गया और बी और यहाँ पर जो सी दिया गया इसका मान छः दिया गया। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली मैं सूत्र लिख देता हूँ, उसके बाद आप हल कीजिएगा। ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, ठीक है, सेम वही क्वेश्चन है, कोई इसमें अंतर नहीं है। तो ये आपका टेन हो जाएगा, टेन का स्क्वायर हो जाएगा बराबर आपका ए सी ए बी, ठीक है, कितना था ए बी, ए बी का मान हमको नहीं दिया था तो ए बी यहाँ पर लिख देंगे, plus B C, B C का मान कितना दिया तो बी सी का छः दिया गया, तो छः का स्क्वायर हो जाएगा, तो दस का यहाँ पर सौ हो जाएगा बराबर ए बी का नहीं दिया गया तो ए बी का स्क्वायर लिख देंगे, आ, प्लस यहाँ पर छः का छत्तीस हो जाएगा। तो ए बी को जब आप बाहर निकालेंगे तो ए बी का स्क्वायर बराबर सौ माइनस आपका छत्तीस हो जाएगा, तो सौ में से छत्तीस जाएगा तो चौंसठ बचेगा, ठीक है, चौंसठ बचेगा। तो ये आपका ए बी स्क्वायर बराबर चौंसठ आ रहा है, तो ए बी बराबर आपका आठ आ जाएगा। तो ये वही क्वेश्चन है, कोई इसमें बदलाव नहीं किया गया, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। ये भी क्वेश्चन आपका उसी तरह, इसको भी आप सॉल्व कर लीजिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। यदि दिक्कत होती है तो आप पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगा। सेम क्वेश्चन है, उसी पे आपका लगेगा जो मैंने आपको ऊपर सूत्र बताया। आगे बढ़ते हैं हम, या आप इसको लगाना भी चाहते हैं तो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ पर आपका अगले क्वेश्चन पे आता है, जिसमें क्वेश्चन में पूछा गया है यहाँ पर कि यदि कास्टिंग के तांबे का वजन बयालीस दशमलव तीन किलोग्राम और टीन का वजन दो दशमलव सात किलोग्राम है तो तांबे का प्रतिशत क्या होगा। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर छब्बीस है। इस तरह के क्वेश्चन आपको ज़्यादातर देखने को मिल जाते हैं परीक्षाओं में। तो देखिए इसको आपको कैसे सॉल्व करना मैं आपको बता देता हूँ। इसमें तांबे का वजन कितना दिया गया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तांबे का वजन बयालीस दशमलव तीन दिया गया है और टीन का वजन कितना दिया गया है तो दो दशमलव सात दिया गया है और कुल वजन बयालीस दशमलव तीन दिया गया, जो कि यहाँ पर कुल वजन यहाँ पर दिया गया कि यदि आप कुल वजन यहाँ पर निकालना भी चाहते हैं तो निकाल सकते हैं बयालीस और यहाँ पर आपका जो दो दशमलव सात दिया गया है इसको आप जोड़ दीजिए तो यहाँ पर बयालीस दशमलव तीन प्लस दो दशमलव सात करेंगे तो पैंतालीस के जी आ जाएगा। अब इसमें आपको क्या करना है, जो पैंतालीस के जी आ जाएगा तो इसको आप तांबे के अनुसार यहाँ पर निकालना चाहते हैं तो निकाल सकते हैं। तो उस तांबे का प्रतिशत निकालिए तो बयालीस दशमलव तीन आप जब करेंगे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बयालीस दशमलव तीन गुणे सौ अपान पैंतालीस यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, पैंतालीस के जी हमारा जो निकल के आया है बयालीस दशमलव तीन प्लस दो दशमलव सात हम जोड़े हैं तो पैंतालीस के जी है, तो उसी पैंतालीस के जी को हमने लिखा है। अब इसका यहाँ पर प्रतिशत निकालिए, तो जब आप इसका प्रतिशत निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो प्रतिशत निकालेंगे तो ये आपका चार दशमलव कुछ आएगा, चार दशमलव सात आएगा और गुणे यहाँ पर बीस परसेंट का रहा है तो हम बीस कर देंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा चौवन, ठीक है, यहाँ पर जो आपका चौरानवे आएगा, चौरानवे में जो हमारा आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पे, जिसमें क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक मोटरसाइकिल टायर को 300 परसेंट में बेचा जाता है और उसे 20 परसेंट लाभ पर लाभ होता है, तो खरीद का मूल्य ज्ञात कीजिए। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए विक्रय मूल्य यहाँ पर कितना दिया गया, तो यहाँ पर तीन सौ रुपये दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पर लाभ कितना है, तो पच्चीस परसेंट लाभ है। अब इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि लाभ बराबर आपका पहले क्या होगा, तो लाभ बराबर जो सूत्र आपका होता है यहाँ पर उसको आप लिखेंगे तो सूत्र के अनुसार चलेंगे तो ये आपका तीन सौ साठ गुणे पच्चीस प्रतिशत बट्टे सौ हो जाएगा। तो आप इसको करेंगे तो पचहत्तर आ जाएगा। तो कुल यहाँ पर जो क्रय मूल्य हो गया, या कुल यहाँ पर बात करें मूल्य की, क्रय मूल्य की, तो आपका तीन सौ माइनस पचहत्तर, तो ये आपका दो सौ पच्चीस रुपये हो जाएगा। तो लाभ बीस परसेंट पर निकाले तो लाभ आपका तीन सौ गुणे बीस अपान सौ करेंगे तो ये आपका साठ परसेंट आएगा। तो क्रय मूल्य बराबर तीन सौ माइनस साठ आप करेंगे तो दो सौ चालीस रुपये आ जाएगा। तो दो सौ चालीस यहाँ पर जो दिया गया हमारा सी ऑप्शन दिया गया, तो ये सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन ये भी आपका है, जो कि इसमें आपको भिन्न में बदलना है, जो कि मैंने भिन्न में बदलने का यहाँ पर प्रक्रिया आपको ऊपर बताया था कि कैसे आप इसको भिन्न में बदलेंगे। तो आसान तरीका है, आप इसको बदल लीजिएगा और कोई भी दिक्कत होगी तो आप पूछ सकते हैं, या मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ क्या करना है। केवल आपको बटे में करके आपको सौ से भाग दे देना है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया अठारह दशमलव पाँच दिया गया है, तो आप क्या करेंगे, अठारह दशमलव पाँच गुणे एक बटे सौ कर देंगे। अब यहाँ पर जो भी कटना लायक है इसको कटा देंगे, मुझे तो नहीं लगता कि ये कटेगा, तो आप सौ से यहाँ पर भाग देंगे तो ये आपका जीरो दशमलव एक आठ पाँच आ जाएगा। अब इसमें जो हमारा सही है वो हमारा ऑप्शन में यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा मैच करा है, तो ऑप्शन नंबर ए मैच करा है, तो हम ए ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जाता है कि इनमें से अधातु कौन सी है। ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसमें से जो आपको अधातु को यहाँ पर पूछ रहा है कि इसमें अधातु कौन है, तो यहाँ पर आपका जो ग्रेफाइट है ये आपका अधातु है, तो यहाँ पर हम बी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं क्वेश्चन नंबर तीस में, जिसमें पूछा जा रहा है कि इनमें से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है। तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जो कि यहाँ पर डी ऑप्शन दिया गया है, तो हम डी ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे। दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा।